नमस्कार, the Knowledge Care में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं राजा कुमार और एक बहुत बड़ी अच्छी खबर और बहुत क्विक रिस्पांस के साथ आपको बताना चाहेंगे कि भारतीय वायुसेना, जी हाँ, इंडियन एयरफोर्स में ओपन रैली आयोजित किया जा रहा है, ठीक है, आयोजित होने वाला है, ठीक है। इंडियन एयरफोर्स में ओपन रैली आयोजित होने वाला है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि बहुत कम समय में इसका जो फॉर्म अप्लाई का जो अप्लाई के लिए समय मिलेगा बहुत कम समय के लिए, और इसके बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, इसकी सूचना कहीं पर अवेलेबल भी नहीं है। तो हम आपको सबसे पहले ये खबर दे रहे हैं, ठीक है। तो चलिए, आपकी जवाबदेही बनती है इसे शेयर करने का। तो सबसे पहले आपको बता दूं ये आपका ओपन रैली कहाँ होगा। तो ये बता दूं, अगर आप बिहार से हैं तो बिहार के ये एयरफोर्स स्टेशन बिहटा में, ठीक है, बिहटा में होगा। कब से कब तक आयोजित होगा, सारी बातें, कौन अप्लाई कर सकता है, क्या है प्रक्रिया, सारी बातें बात करेंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक आपको देखना ही पड़ेगा, तभी आप समझ पाएंगे। पहली बात तो ये कि अनमैरिड जो मेल हैं उनके लिए फॉर्म फिलअप है, वो इसके लिए एलिजिबल हैं। एक्स ग्रुप के लिए यानी कि टेक्निकल ट्रेड्स के लिए है, तो जाहिर सी बात है टेक्निकल कुछ नॉलेज चाहिए। टेक्निकल क्या चाहिए, तो टेन प्लस टू, जिन्होंने भी टेन प्लस टू साइंस से किया है वो इस फॉर्म को आसानी से फिलअप कर सकते हैं, जिनका सब्जेक्ट फिजिक्स फिजिक्स रहा हो, ठीक है। टेन प्लस टू में फिजिक्स तो ऑलमोस्ट सब लेते हैं साइंस वाले। उसके अलावा भी अगर आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप भाग ले सकते हैं, ठीक है। अब देखिए रैली कब से कब होगा, तो रैली आपका आ, सबसे पहले आपको बता दें फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहा है। तो फॉर्म आपका कल ही स्टार्ट होगा सत्ताईस सितंबर से, ठीक है। फॉर्म आपका रजिस्ट्रेशन के लिए, प्री रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म <clears throat> सत्ताईस सितंबर 2020 को स्टार्ट होगा और यह 28 सितंबर को 5 बजे क्लोज हो जाएगा। बहुत ध्यान रखिएगा, बहुत कम समय यानी 24 घंटे का मात्र समय मिल रहा है आपको। ये 11 बजे आपको स्टार्ट होगा कल। कल आपको 11 बजे 27 सितंबर को 11 बजे स्टार्ट होगा और यह अगले दिन यानी 28 सितंबर को 5 बजे समाप्त हो जाएगा, 5 बजे शाम में, ठीक है। तो बहुत क्रूशियल समय है, इसको ध्यान में रखिएगा अप्लाई का। तो कल जैसे ही 11 बजे टिक टॉक टिक टॉक 11 बजे का अलार्म लगा लीजिए और कल अप्लाई कर लीजिए।
चलिए अब आइए, यह जो है एक्स ग्रुप का है, तो इसमें जो है आपका जो है यह रैली दो शिफ्ट में होगा, यानी दो आ, दो डेट इसके लिए कंसीडर किए गए हैं। एक आपका 9 से 13 तक चलेगा और दूसरा रैली जो है 15 से 19 तक चलेगा, यानी कि 9, 9, 10, 11, 12, 13, 5 5 10 दिन, ठीक है, 10 दिन का रैली आपका चलेगा। तो 9 से 13 एक और तेरह, 15 से 19 दो डेट में है, ठीक है। अब रैली में क्या होगा, तो वहीं पर आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट पहले होगा, उसके बाद आपका जस्ट बाद रिटन टेस्ट हो जाएगा, उसके बाद एडेप्टिबिलिटी टेस्ट हो जाएगा, यानी कि सारा आपका एक ही दिन में प्रक्रिया कंप्लीट कर ली जाएगी, ठीक है। All the district of state of Bihar as per registration 175 candidate each day, यानी कि एक दिन में 175 कैंडिडेट इसमें भाग ले सकते हैं, ठीक है। तो हरी अप कीजिए, रजिस्ट्रेशन कराइए। अगर ज़्यादा कैंडिडेट हो जाएंगे तो क्या होगा, तो वो परसेंटेज के आधार पर बुलाएंगे आपको, ठीक है। कैंडिडेट्स आ, किस आयु के होने चाहिए, तो 17 जनवरी 2000 और 30 दिसंबर 2003, इस दोनों के बीच का आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, ठीक है। 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच, यानी कि आपकी आयु जो है वह 17 से 19 के बीच में लगभग होना चाहिए। देख लीजिए मिलाकर कितना हो रहा है, ठीक है। 17 जनवरी दो हज़ार दो हज़ार से ऊपर आपका डेट ऑफ बर्थ और तीस दसम तीस दिसंबर 2003 से नीचे होना चाहिए, उससे ऊपर नहीं होना चाहिए। बस ये क्रूशियल डेट मिला लीजिए। अगली बात है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो अगर आपने टेन प्लस टू किया है, जैसा कि मैंने आपको बताया, मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश के साथ, ठीक है, मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश, यानी कि बायो वाले इसमें नहीं भर सकते, टेक्निकल ट्रेड है, ठीक है। फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए दोनों में एग्रीगेट, और इंग्लिश में भी आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। या तीन साल का अगर आपने डिप्लोमा किया है engineering, mechanical, electrical, electronics, automobile, computer science, instrumentation technology, information technology, तो वो भी कर सकते हैं। रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होना चाहिए, government recognised polytechnic institute with minimum fifty percent, ठीक है, ओवरऑल फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। English fifty percent marks in English in diploma और in intermediate. Matriculation if English is not a subject in diploma, list of eligible diploma course are available of website, ठीक है। यहाँ से आप वेबसाइट से जाकर चेक कर लें आपका कौन कौन सा है, ठीक है। A I I M selection dot O D A C open rally के हिसाब से है डॉट इन पर। Education boards listed in council boards for school examination website as mention, सारा मेंशन है, चलिए उस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे। अब आइए हम बात करते हैं डोमिसाइल सर्टिफिकेट की। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको देना होगा कि आप बिहार से हैं, ठीक है।
और इसके लिए आपका सर्टिफिकेट भी कंसीडर करेगा। लेकिन डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है वो तो आप या तो डीएम से, एसडीएम से या तहसीलदार से या any official authorise state of government of Bihar, यानी कि जो भी आपका प्रखंड से भी हम लोग यहाँ बनाते हैं, तहसील उसी को कहा जाता है, वहाँ से भी चलेगा। परमा परमानेंट डोमिसाइल ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, ये सारा आपको बनाना होगा। आपके पास आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए। अब आइए मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करते हैं, तो इसमें देखिए वज़न जो है वो हाइट के तुलना में होना चाहिए, उसकी एक चार्ट होती है। उसके बाद आइए सर्जरी की बात करें तो कोई भी सर्जरी आपका हुआ है अगर हड्डी वगैरह का तो वो एलिजिबल नहीं हो सकते हैं। Hearing, candidate should have normal hearing, एकदम आसानी से आप सुन सकें, ठीक है। Whisper from a distance of six metre, मतलब कि कान एकदम फ्रेश होना चाहिए। Dental should have healthy gums, good set of teeth and minimum forty dental points, कम से कम चौदह दांत होने चाहिए, ज़्यादा नहीं टूटे होने चाहिए। जनरल हेल्थ की बात करें तो candidate should be normal anatomy without loss of any appendages, he should be free from any active और टैलेंट, एक्यूट और क्रोनिक मेडिकल और सर्जिकल डिसेबिलिटी और इन्फेक्शन एंड स्किन एलाइनमेंट। किसी भी तरह का आपके पास कोई भी बीमारियां नहीं होनी चाहिए, यानी कि आप स्वस्थ और हेल्दी होने चाहिए। चलिए अब कंजप्शन बॉडी टैटू का जो मेंशन है तो कैंडिडेट्स जिसके पास परमानेंट बॉडी टैटू हैं सेल सबमिट टू फोटोग्राफ्स, उन्हें दो फोटो देना होगा। डिटेल्स और साइज और photo type of the photo देना पड़ेगा आपको, उस आधार पर वो निर्णय करेंगे कि आपका उसमें आप शामिल होंगे या नहीं होंगे, ठीक है। सिख कैंडिडेट के लिए अलाउ है कि वो रिलीजन प्रोविड्स हेयर को whose whose religion prohibits the cutting of hair, यानी सिखों में केस काटने की जो परंपरा है वो नहीं है तो उन्हें परमिट किया जा सकता है, बाकी को नहीं दिया जा सकता, ठीक है। सिख कैंडिडेट के लिए यह एलिजिबल है, वो बाल रखते हैं तो रख सकते हैं। आ, क्या क्या ले जाना होगा रैली पॉइंट पे वो देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है ये, क्या क्या आपको रैली पॉइंट पे लेके जाना पड़ेगा। देखिए सबसे पहला प्रिंट आउट लेके जाना होगा, प्रोविजनल एडमिट कार्ड जो जारी किया जाएगा रैली के लिए वो पॉइंट नंबर फर्स्ट। दूसरा H B pencil, eraser, sharpener, यानी कि सारा आपको टूल बॉक्स लेकर जाना है, ठीक है, आ, पेपर के लिए। उसके बाद सेवन अनअटेस्टेड रिसेंट फ़ोटो लेके जाना है, सात आपको फ़ोटो लेके जाना है बिना अटेस्टेड, जो कि आपका सितंबर 2020 के पहले का नहीं होना चाहिए, यानी कि करेंट फ़ोटो आपको लेके जाना है। Passport size colour photograph, front portrait in light background without head gear, एक्सेप्ट फॉर सिख, ठीक है, सिख को छोड़ के बाकी लोगों को कोई टोपी वगैरह नहीं पहनना है, किसी हेड गियर के साथ नहीं। The photograph is be is to be taken with the candidate holding a black slate in front of his chest with his name and date of photograph. यानी कि आपको बनाना कैसे है फोटो, ऐसे बनवाना है, एक स्लेट रखना है, उस पर अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ लिखवाना है, पीछे आप रहिएगा, आगे आपका स्लेट लेकर खड़ा रहिएगा कि मैं ही हूँ, उस तरह से आपको फ़ोटो खिंचवाना है। Original and four self attested photocopies of matriculation passing certificate, ये रिक्वायर्ड है, ठीक है, मतलब ओरिजिनल आपको लेके जाना है और चार सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लेके जाना है मैट्रिकुलेशन का जो सर्टिफिकेट है उसको, ठीक है, ओरिजिनल के साथ साथ चार, ध्यान से सुनिएगा, ओरिजिनल के साथ साथ चार कॉपी आपको लेके जाना है। उसके बाद आपका जो मैट्रिकुलेशन मार्कशीट है वो लेके जाना है, उसका भी चार, चार फोटोकॉपी और ओरिजिनल लेके जाना है। अगर आपने डिप्लोमा किया है, अगर इंग्लिश सब्जेक्ट नहीं है तो वो भी आपको लेके जाना पड़ेगा। Original and four self attested photocopy, ठीक है, इंटरमीडिएट का, फिर इंटरमीडिएट का आपको फोटोकॉपी लेके जाना है चार, किसका, मार्कशीट का। उसके बाद four self attested photocopy domicile certificate का, सबका चार चार लेके जाना, चार आवासीय ओरिजिनल ले जाना है और चार आवासीय फोटोकॉपी भी ले जाना है, ठीक है। उसके बाद है आपका पर्सनल सर्टिफिकेट, अगर आप सर्विंग एयरफोर्स जो कि उनके नेवी, अगर आपके पिताजी काम करते हैं उसमें, तो उनके लिए भी है कि उनके पास जो सर्टिफिकेट है इशू किया हुआ वो सब लेके जाएंगे, ठीक है। मैं फ्रेश कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ सिर्फ। Candidate discharge from Indian Army, Indian Navy any government organisation, अगर आपने वहाँ से त्यागपत्र दिया है तो उसके लिए भी आपको क्या हो, एनओसी सर्टिफिकेट होना चाहिए, ओरिजिनल सेल्फ अटेस्टेड कॉपी चाहिए। और एनसीसी अगर ए और बी सर्टिफिकेट है आपके पास तो वो भी आपको सबका चार चार कॉपी लेकर आपको हाजिर होना है, ठीक है। अब आइए consent from the physical fitness test, तो उसके लिए सहमति पत्र आपको दायर करना होगा कि आप जो है बिलो अठारह साल से कम है और सहमत हैं, जो अपने गार्जियन से इस बात की सहमति लेंगे। देखिए इसके लिए सहमति आपको ये डाउनलोड करना होगा और आई इसको फिलअप करके इसको देना पड़ेगा आपको, ठीक है, कि मैं सहमत हूँ और जो भी इसमें प्रॉब्लम आएंगे, ठीक है, इसकी जो क्षतिपूर्ति होगी या कोई भी किसी तरह का दिक्कत होगा तो उसके लिए कौन जिम्मेदार होगा, आप स्वयं जिम्मेदार होंगे, ठीक है।
चलिए अब हम बात करते हैं टेन्योर एंड ट्रेनिंग की। तो ये अगर आप इनरोलमेंट हो जाते हैं तो आपको 20 साल की सेवा दी जाएगी इस पर कंडीशन कंडीशन के साथ, ठीक है। और अगर आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो 20 साल का आपका ये सेवा रहेगा। पे एंड अलाउंसेस देख लीजिए, ट्रेनिंग के समय में आपको चौदह हज़ार छः सौ पेमेंट मिलेंगे और जैसे ही ट्रेनिंग आपका कंप्लीट हो जाएगा आपका मंथली सैलरी तैंतीस हज़ार एक सौ हो जाएगा। इसके अलावा जो अलाउंस है, डीए है, टीए है, डीए है, वो सब मिलेगा आपको। Other allowances such as transport, TA allowance, composite personal maintenance allowance, leave allowance, LRA, leave ration allowance, education allowance, HRA, ETC shall also be admissible, सब मिलेगा आपको। Higher education, airman shall be permitted to pursue higher education qualification only after acquiring prescribed skill grade in their tradition. उसके लिए हायर एजुकेशन भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा आपको पर्क्स में क्या-क्या मिलेगा, देखिए आपको क्या मिल सकता है अगर आपको जॉब होती, बहुत अच्छी चीज़ें हैं। राशन मिलेगा, कपड़े मिलेंगे, मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी, घर रहने के लिए मिलेगा, सीएसडी फैसिलिटी मिलेगी, साठ दिन का आपको एनुअल और तीस दिन का कैजुअल लीव मिलेगा हर एक कैलेंडर में। इसके अलावा प्रिविलेज, किसी तरह की इमरजेंसी होती है तो वो मिल सकता है, रिक्रिएशनल फैसिलिटी मिलेगी, ट्रांसपोर्ट मिलेगा आपको बच्चे के लिए घर ले जाने ला, लाने के लिए। उसके बाद ग्रुप इंश्योरेंस कवर मिलेगा पचास लाख का पच्चीस सौ के प्रीमियम पर, ठीक है। ये सारी सुविधाएं एयरमैन के तौर पे आपको मिलेगी। जॉब स्पेसिफिकेशन जो है वो आप देख सकते हैं कहाँ पर क्या करना होगा। W W dot airman selection dot C DAC dot in पर जाकर आप चेक कर सकते हैं क्या करना होगा आपको। सो चलिए वेरिफिकेशन ऑफ एलिजिबिलिटी, सिलेक्शन कैसे होगा वो प्रोसेस देख लेते हैं। ओरिजिनल एजुकेशन क्वालिफिक सर्टिफिकेट जो है, मूल प्रमाण पत्र आपका दस दसवां का पासिंग सर्टिफिकेट और ट्वेल्थ का पासिंग और मार्कशीट सर्टिफिकेट। टेंथ का अगर आपका आ गया है मूल प्रमाण पत्र तो उसे लेकर जाएं, ट्वेल्थ का आ गया है तो उसको लेकर जाएं और मार्कशीट भी लेकर जाएं, ठीक है। नहीं आया है तो पता करें, आ ही गया होगा आपका, तीन साल में आ जाता है। डिप्लोमा कोर्स पासिंग सर्टिफिकेट और marksheet of all semester, अगर डिप्लोमा है तो सारे सेमेस्टर का लेकर जाना है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, अगर आपने एनसीसी किया है तो जो भी सर्टिफिकेट है एबीसी सब लेकर जाइए, ठीक है। तो इन सबको आपको लेकर जाना होगा। इनिशियल वेरिफिकेशन होगा ओरिजिनल सर्टिफिकेट मार्कशीट का, उसके बाद ही आपको फिजिकल फिटनेस टेस्ट के लिए तैयार करा जाएगा। उसके बाद आपको दौड़ने के लिए शामिल किया जाएगा। अब आइए दौड़ क्या है, कितना है फिजिकल फिटनेस टेस्ट। तो छः मिनट में, साढ़े छः मिनट में आपको सोलह सौ मीटर दौड़ना है, ठीक है। साढ़े सॉरी सोलह सौ मीटर आपको छः मिनट तीस सेकंड में दौड़ना है। और उसके अलावा दस पुशअप, दस सिटअप और बीस स्क्वाट्स लगाने हैं आपको, ठीक है। आप उसके बाद क्वालिफाई माने जाएंगे। उसके बाद आपको रिटन के लिए आगे बढ़ाया जाएगा। जैसे ही आप पीएफटी पास कर जाते हैं तो रिटन होगा आपका वो टेन प्लस टू सिलेबस का होगा, ठीक है। साठ मिनट का एग्ज़ाम होगा आपका और उसमें आपको फिजिक्स, मैथ और इंग्लिश से प्रश्न पूछे जाएंगे और इसकी सारी प्रक्रिया आपको वहीं पर बताई जाएगी, कैसे कैसे होगा। जैसे एग्ज़ाम के लिए आपको ले जाया जाएगा, सारी बातें आपको बताई जाएगी। देखिए, एक मार्क्स मिलेगा हर एक सही आंसर के लिए और निगेटिव के लिए आपका one point four, one by four काट लिया जाएगा, ठीक है। अगर अटेम्प्ट नहीं करते हैं तो कोई मार्क्स न काटा जाएगा न दिया जाएगा, नील है। एडेप्टिविटी टेस्ट ऑल कैंडिडेट्स जो पास कर जाएंगे, रिटेन और पीएफटी दोनों पास कर जाएंगे, उनका एडेप्टिविटी टेस्ट लिया जाएगा, मतलब उसके बारे में, ठीक है। Assess suitability of candidate for employment, यानी कि छोटा सा इंटरव्यू के टाइप का आपसे लिया जाएगा। उसको पास करने के बाद टेस्ट टू में लिया ले, ले जाया जाएगा आपको, फिर वहाँ पर वाइवा टाइप का आपका इन्वायरमेंट टेस्ट लिया जाएगा। एयरफोर्स से जुड़ी हुई संबंधित कुछ कुछ बातें आपसे पूछी जाएगी, ठीक है। तो वो होगा आपका। Question paper is a confidential document of Indian Air Force. All candidates to note the understand that access to the paper is permitted only during the examination. Question paper in any form whatsoever will not provided to the candidates after exam, ठीक है। तो एग्ज़ाम क्वेश्चन पेपर आपको लौटाया नहीं जाएगा, वहीं पर आपको दे देना है। मेडिकल एग्जामिनेशन की बात करें तो जो एडाप्टेबिलिटी टेस्ट पास कर जाएंगे उनको मेडिकल के लिए भेजा जाएगा अक्टूबर 2020 में, ठीक है। रैली जो है आपका अक्टूबर में ही चल रहा है ना, तो अक्टूबर में ही भेजा जाएगा, मतलब बहुत क्विक हो जाएगा। उसके लिए आपको एयरफोर्स गोरखपुर भेजा जाएगा, ठीक है। और इसमें आपका टेस्ट क्या क्या होगा, तो blood haemoglobin, H B, T L C, D L C, biochemistry में ब्लड शुगर होगा, फास्टिंग पीपी होगा, एक्सरे चेस्ट कराया जाएगा, ईसीजी कराया जाएगा, हार्ट बीट आपका सही काम कर रहा है कि नहीं, यूरिन टेस्ट होगा, serum cholesterol, urea, uric and creatinine, LFT test होगा, सीरम होगा, बिलिरुबिन होगा। उसके बाद नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस अब्यूज, इस सब का आपका टेस्ट होगा। इतना सारा जांच होगा मेडिकल में। और आखिरकार जो कैंडिडेट्स मेडिकली अनफिट हो जाएंगे तो उनको अपील दी जाएगी क्या? Option for appeal medical board against their unfitness of depositing R S government treasury. तो military recovery, the application of A M B along with original copy of certificate are to submitted the representative of ten A S C A F within three working days. तो तीन दिन के अंदर आपको फिर से मौका दिया जाएगा, कानपुर भेजा जाएगा अगर वहाँ से कोई प्रॉब्लम हो रही है और दावा कर रहे हैं आप कि नहीं मैं फिट हूँ। The recruitment medical officer and the specialist office doctors of arm forces are the final authorities, मतलब उनका जो डिक्लेरेशन होगा वो फाइनल होगा, उसके बाद आपका कुछ नहीं सुना जाएगा। Which may be at variance from civil standards, there is no provision for representation और रिव्यू। रिव्यू के लिए कोई अपील नहीं कर सकते हैं, उन डॉक्टर का जो कहना होगा वही आपको माना जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट जो है वो ten A airman selection centre air force station Bihta Patna, वहाँ पर आपको डिस्प्ले किया जाएगा। और उसके अलावा इसकी जो कॉपी है वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर यानी डीएम के पास पटना भेज दिया जाएगा, पटना बिहार। ऑल्सो अवेलेबल रहेगा, यह आपके वेबसाइट पर भी अवेलेबल रहेगा W W dot airman selection dot C DAC dot in, यानी कि आपको वहाँ जाना नहीं है देखने के लिए, जैसे ही आपका सिलेक्शन होगा तो यहाँ पर वेबसाइट पर आ जाएगा। जिनका सिलेक्शन हो जाएगा पीएसएल में हो जाएंगे, यानी कि प्रोविजनली सेलेक्टेड हो जाएंगे, उनको आ, उसके बाद उनको रैली आ, में बुला, उसके बाद उनको बुलाया जाएगा। और ये सारी बातें थी। मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत कम समय के लिए ये वैकेंसी है और कल ही इसका एप्लीकेशन होगा। एक बार फिर से मैं बता दूं आपको कि कल अप्लाई स्टार्ट हो जाएगा ग्यारह बजे से और अट्ठाईस तारीख को लास्ट डेट है, यानी मात्र चौबीस घंटे का समय है आपके पास इसको अप्लाई करने के लिए। तो इसको बहुत ध्यान में रखिए अगर आपको एयरफोर्स में जुड़ना है और हवा में उड़ना है, ठीक है, पंखों को उड़ान देनी है तो इसको आप भरिए। अगर आपने टेन प्लस टू किया है साइंस से, ठीक है, बिल्कुल भरिए। और हमारा जो है, जो हमारा ब्रांच है, मेन ब्रांच आपका जो है the knowledge care का ऑफलाइन बैच, उसके लिए इसके लिए स्पेशल बैच तैयार किया जा रहा है और उसके लिए आप जो है हमारे Monu Sir से बात कर सकते हैं, जिनका कॉन्टैक्ट नंबर है सन सत्तासी जीरो निन्यानवे जीरो बाईस तिरासी, ठीक है। इसके अलावा आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं और हमारा नंबर है nine one two three four three six seven double zero, ठीक है। इसको आप नोट कर लें और कोई भी जानकारी अगर आपको इससे जुड़ी चाहिए, बैचेस की जानकारी चाहिए तो आप वहां से ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।